Hello Friends Welcome to all आज मापके लिए एक बहुत बहत बहतरीन श्टॉक लेके आए हूं फार्मसक्टर का देखी पिछले दो साल से अगर आप देख रहे होगा तो फार्मसक्टर डूब रहा था लेकिन पिछले एक दो महिने में फार्मसक्टर ने रिकावर किया है बट ये stock पिछले दो साल में बहुत बहतरीन इसने perform किया है और ये stock अगर आप देखोगे तो इसमें buyback के news भी चल रही है जिसके उपर इस stock में बहुत जबरदस उचाल देखने को मिल रहा है और इस buyback के बारे में बात करते हैं stock के बारे में बात करते हैं पहले माँ आपको बता दो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कहा तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे और बैल आकन को प्रैस कर लिजे जिससे आपको notification आती रहेगी चल यह बात करते हैं जो एक्सपोर्ट करती है 30 countries across the world एक्सपोर्ट करती है फार्मर प्रोडक्स को चलिए अब बात करते हैं इसकी न्यूज की जो बाइबैक की न्यूज है यही सीपियल केमिकल स्टसेज बावन वीक हाई अपने बावन वीक हाई को टच कर चुका है अप्रूबल एट 390 पर शेर का जो है बाइबैक का अप्रूबल मिला है अगर आप देखे दो तो डिफरेंट डिफरेंट अगर आप न्यूज साइट में देखे तो सारे उसमें यही न्यूज अभी जेबी सीपियल के बारे में यही चल रही होगी आपको देखे कितने शे अभी चल रहा है जेबी कैमिकल्स एंड फार्मासिटिकल्स लिमिटेड का 340 का प्राइस चल रहा है चलिए एक नजर डालते हैं इसके डिटेल पर आगर मां आपको दिखाऊं जेबी सीपियल की क्या अभी क्वैदी चल देखे दो मार्केट कैपिटलाइशन है 2817 करोड का म 1372,000 इतना वॉल्यूम ट्रेड हुआ पी रेशियो 19 का है चलिए एक नजर डालते हैं इसके ग्राफ अगर आप ग्राफ देखोगे यह देखिए इसका ग्राफ अगर आप टेक्निकल एनलिसिस पे ध्यान देते हैं तो आप खुद देखिए यह जो ग्राफ है 2016 में यह 240 के राउंड ट्रेड कर रहा था तो 240 का सपोर्ट मिला इस बार यह स्टॉक जो है 2017 अक्टूबर में देखिए यह कहां 340 थक गया था लेकिन वहां से जब गिरावट इसको देखने को मिली थी स्टॉक को तो यह स्टॉक गिरते गिरते आया यहां पे 260 तक आया पहले फिर उ वालियूम की लाइन से जबर्दस वालियूम ट्रेड हो रहा है और यह देखिए 240 से एकदम यानि कि जुलाय से अगस्त के बीच में यह 340 तक 100 रुप यहां पर जंप देखने को मिला है और इससे पहले भी अगर वालियूम देखे तो यहां पर एक जबर्दस वालियूम ट स्टॉक में अगर आप ओवरॉल देखें तो स्टॉक ने बहुत बढ़िया जो है आपको रिटन दिये हैं जी बी सीपील दे और अगर आप इसकी पूरे ग्राफ की स्ट्रक्चर देखे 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 पिछले पांस साल में इसने बहुत बहुत बहुतरीन परफॉर्म किया यह देखे हाँ टाइम पे एक टाइम पांस साल पहले जनुरी 2014 में यह स्टॉक 80 रुपे का हुआ करता था अभी 400 का टच करके देखे तोड़ा सा मिन्स कंसिस्टेंट इसने पिसले एक साल में यह बिलकुल एक लिमिट बाउंडरी मिन्स 200 से 300 के 20, 300 के 20, 500 से 300 के 20, 300 के 20, 300 के आया है चलिए एक नजा डाल लेते हैं इसके अब देखें वैल्यूशन फियर है स्टॉक की आरो सी रिटर्न और कैपिटल इंप्लोईट जो इसका है 13.83 परसंट का रिटर्न और इकुटी जो है 10.30 परसंट का बहुत सॉलिड है दोनों चीज़े प्रोमोटर्स अगर आप देखें तो 55.81 परसंट परमोटर्स की शेरोल्डिंग है और मुचुल फंड ने 9.6 परसंट मुचुल फंड 12 मुचुल फंड स्कीम इसमें इनवेस्ट किया हुआ है 50 इसमें इनवेस्ट कर रखा 4.75 परसंट इसका अगर आप देखें हाई हाईस्ट पब्लिक शेरोल्डर् इसमें 4.13 परसंटेज का शेरोल्डिंग पैटर्न ना रखा है इंडिवीचुल इनवेस्टर के होल्डिंग 20.58 परसंट की है चलिए और यह स्टॉक प्लैस्डिक प्रमोटर होल्डिंग मींस किसी ने अभी इस टॉक को गिरवी नहीं रखा प्रमोटर्स ने तो यह बहुत बहुतरीन न्यूज है स्टॉक के बारे में चलिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा जेभी एफ जेभी कैमिकल्स एंड फर्मशिटिकल्स यह बहुत बहुत बहुतरीन है व् Augen जो देख रहा है बहुत बहुत बहुतरीन पाफोर्मेंस है आगे भी अच्छा जरूर कर लिजिए थैंक्यों तांक्यों पर वाचिंग दे वीडियो